दोस्तों, फिल्मी दुनिया में बहुत से ऐसे एक्टर और एक्ट्रेसेस हुए हैं जिन्हें उनके अलग-अलग किरदारों की वजह से जाना जाता है, जबकि कुछ ऐसे भी कलाकार हुए हैं जिन्हें आज भी ज्यादातर उनके एक ही किरदार की वजह से जाना जाता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। और उनमें से ही एक किरदार है laxman का, जिसे निभाने वाले अभिनेता को आज भी इसी रोल की वजह से जाना जाता है। वैसे आप जिसके बारे में सोच रहे हैं, हम भी उन्हीं के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि शायद ही उनके बाद किसी और अभिनेता ने laxman का उतने बेहतरीन ढंग से रोल निभाया है। दोस्तों, Sunil Lahri ने कई फिल्मों और टीवी धारावाहिकों में अभिनय किया है, लेकिन रामानंद सागर के टीवी सीरियल रामायण में उनके द्वारा निभाए गए laxman के किरदार की वजह से दर्शक उन्हें सबसे ज्यादा जानते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको उनके शुरुआती जीवन, फिल्मी करियर और निजी जीवन के साथ उनसे जुड़े कुछ रोचक तथ्यों से रूबरू कराएंगे, तो जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। चलिए बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, उनका जन्म 9 जनवरी साल 1961 को मध्य प्रदेश के दमोह जिले में एक हिंदू परिवार में हुआ था। खबरों के मुताबिक उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई भोपाल के एक स्कूल से पूरी की और उसके बाद वे मुंबई आ गए, जहां उन्होंने विल्सन कॉलेज में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। वह पढ़ाई में काफी अच्छे थे, लेकिन उन्हें फिल्में भी देखना काफी पसंद था, जिसके चलते एक्टिंग में भी उनकी रुचि बढ़ने लगी। खैर, उनके परिवार ने एक्टिंग में करियर ना बनाने के लिए उनके ऊपर कोई दबाव नहीं डाला, जिसकी वजह से उन्होंने एक्टिंग करने का फैसला किया। आपको बता दें कि उन्होंने अपने अभिनय करियर की शुरुआत साल 1980 में आई फिल्म द नक्सलाइट से की। जी हाँ, और इस फिल्म में वे लीड रोल में नहीं बल्कि एक सहायक भूमिका में नजर आए। 1980 में रिलीज हुई फिल्म द नक्सलाइट को ख्वाजा अहमद अब्बास ने निर्देशित किया था। इस फिल्म में मिथुन चक्रवर्ती लीड रोल में दिखाई दिए और उनके अलावा इसमें स्मिता पाटिल, दीना पाठक, नाना पाटेकर, असित सेन और इम्तियाज खान जैसे बेहतरीन कलाकार भी शामिल थे। वहीं पर Sunil Lahri एक सहायक भूमिका में नजर आए। बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने के बाद इसे दर्शकों से औसत प्यार मिला। हालांकि सुनील ने इस फिल्म में शानदार अभिनय किया था, लेकिन अपनी पहली फिल्म से उन्हें कुछ खास फायदा नहीं मिला। अपनी पहली फिल्म में अभिनय करने के बाद वे करीब 5 साल बाद 1985 में फिल्म फिर आई बरसात में दिखाई दिए। हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास नहीं चली और उन्हें इसमें भी कुछ खास पहचान नहीं मिली। Sunil Lahri ने कभी हार नहीं मानी और जब जब उन्हें अभिनय करने का मौका मिलता था वे उस मौके को हाथ से जाने नहीं देते थे। दो फिल्मों में अभिनय करने के बाद उन्हें छोटे पर्दे पर काम करने का मौका मिला, जिसे उन्होंने हाथों हाथ लपका। दरअसल साल 1985 के दौरान मशहूर फिल्मकार रामानंद सागर विक्रम बेताल नाम से टीवी सीरियल बना रहे थे। उन्होंने Sunil Lahri को अभिनय करते हुए देखा था, इसलिए उन्होंने उन्हें विक्रम बेताल में काम करने का मौका दिया और यहीं से शुरू हुई Sunil Lahri की छोटे पर्दे पर अभिनय करने की कहानी।
टीवी सीरीज विक्रम और बेताल में वे एक छोटी सी भूमिका में नजर आए, जबकि अरुण गोविल जिन्होंने श्री राम का किरदार निभाया था, वे इसमें लीड रोल में दिखाई दिए। इस टीवी सीरियल को दर्शकों ने काफी पसंद किया। हालांकि Sunil Lahri को अभी भी वो पॉपुलैरिटी नहीं मिली थी जिसके वे हकदार थे, लेकिन रामानंद सागर द्वारा निर्मित रामायण टीवी सीरीज से उनके अभिनय करियर में काफी बदलाव आने वाला था, जिसकी कल्पना शायद उन्होंने भी कभी नहीं की होगी। जी हाँ, साल उन्नीस सौ सत्तासी में डीडी नेशनल पर प्रसारित टीवी सीरीज रामायण से उन्हें काफी लोकप्रियता हासिल हुई और वे हर भारतवासी के दिल में बस गए। आपको बता दें कि टीवी सीरीज रामायण को रामानंद सागर द्वारा न सिर्फ निर्मित किया गया था, बल्कि वे इसके डायरेक्टर, राइटर और को नरेटर भी थे। इसमें अरुण गोविल ने श्री राम और दीपिका चिखालिया ने माता सीता का किरदार निभाया था। वहीं हनुमान का रोल मशहूर रेसलर और जाने-माने अभिनेता दारा सिंह ने निभाया था। इसी के साथ अरविंद त्रिवेदी रावण की भूमिका में नजर आए। इतना ही नहीं, कई सह कलाकार भी इस टीवी सीरीज में शामिल थे, जैसे संजय जोग, समीर राजदा और बालधुरी। Sunil Lahri laxman की भूमिका में दिखाई दिए, जिनके अभिनय को देखकर दर्शकों को ये लगता था कि laxman ऐसे ही होंगे। इतना ही नहीं, दर्शकों को ऐसा लगने लगा था कि वे सचमुच laxman ही हैं। आपको बता दें कि जितनी सफलता इस टीवी धारावाहिक को मिली थी, उतनी ही सफलता इसके मेन कैरेक्टर को निभाने वाले कलाकारों को भी मिली थी। दोस्तों, इसकी सफलता के बाद Sunil Lahri को फिल्मों और टीवी धारावाहिकों में अभिनय करने के लिए काफी ऑफर आए। हालांकि उनके सामने ये दिक्कत थी कि वे किस तरह से किरदार को निभाएं, क्योंकि लोगों के मन में वे एक भगवान के रूप में बस चुके थे और कोई भी निगेटिव किरदार उनके लिए सही नहीं था। खैर, उन्होंने आगे परमवीर चक्र और लव कुश जैसे टीवी धारावाहिकों में काम किया। टीवी सीरीज रामायण की सफलता के बाद रामानंद ने लव कुश टीवी सीरियल का भी निर्माण किया और इसमें वही सेम कलाकारों को कास्ट किया गया जो रामायण में शामिल थे। इसे भी दर्शकों ने काफी प्यार दिया और ये टीवी सीरीज भी काफी पॉपुलर हुई। Sunil Lahri ने अपने अभिनय से दर्शकों को काफी रोमांचित किया और आगे भी वे कई फिल्मों और टीवी धारावाहिकों में नजर आए। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में आई फिल्म बहारों की मंजिल में वे नजर आए। ये उनकी चौथी फिल्म थी जिसमें उन्होंने शानदार अभिनय किया था। इसके बाद वे आजा मेरी जान और जन्म कुंडली जैसी फिल्मों में नजर आए। हालांकि बाद में वे अचानक अभिनय से दूर हो गए और कई सालों बाद उन्होंने साल दो हज़ार सत्रह में एक बार फिर अभिनय की दुनिया में वापसी की। दो हज़ार सत्रह में वे ए डॉटर्स टेल पंख फिल्म में नजर आए थे, जिसे राजेंद्र वर्मा द्वारा निर्देशित और निर्मित किया गया था।
आगे वे कपिल शर्मा शो और सारे गामा पा लिटिल चैम्प्स जैसे टीवी शोज में एक गेस्ट के तौर पर जा चुके हैं। दोस्तों, उन्होंने अपनी तरफ से दर्शकों को रोमांचित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। उनके निजी जीवन की बात करें तो वे शादीशुदा हैं और उन्होंने अपने जीवन में दो बार शादी की है। उनकी पहली पत्नी का नाम राधा सेन था। शादी के बाद दोनों के बीच में किसी कारणवश मतभेद पैदा होने लगा, जिसके चलते दोनों ने ही अलग होने का फैसला किया और आखिरकार दोनों ने एक दूसरे को तलाक दे दिया। वैसे उनकी पहली पत्नी के बारे में अधिक जानकारी नहीं है। खैर, उनकी दूसरी पत्नी का नाम भारती पाठक है, जो आज भी उनके साथ शादी के बंधन में बंधी है। दोनों का एक बेटा है जिसका नाम क्रिश पाठक है। क्रिश भी एक एक्टर हैं। हालांकि उन्होंने कई फिल्मों में तो अभिनय नहीं किया है, लेकिन साल 2016 में आई टीवी सीरीज POW बंदी युद्ध के में अभिनय किया है। उम्मीद है कि वह आगे भी अभिनय करते हुए नजर आएंगे। दोस्तों, Sunil Lahri के पिता मेडिकल कॉलेज के एक प्रोफेसर थे जिनका नाम शिखर चंद्र लहरी था। वे काफी नेक दिल इंसान थे। साल 2012 में जब उनकी मृत्यु हुई तब उनकी बॉडी को भोपाल के जेके मेडिकल कॉलेज की फॉरेंसिक डिपार्टमेंट को दे दिया गया। दरअसल सुनील के अनुसार उनके पिता चाहते थे कि जब उनकी मृत्यु हो तब उनकी बॉडी को जेके मेडिकल कॉलेज में डोनेट कर दिया जाए, क्योंकि एक मेडिकल कॉलेज का प्रोफेसर होने के नाते वे जानते थे कि पढ़ाई कर रहे स्टूडेंट्स को कॉलेज में ह्यूमन ऑटोनॉमी न होने के कारण पढ़ाई करने में काफ़ी मुश्किल होती है। इसलिए उन्होंने मृत्यु के बाद अपने शरीर को कॉलेज के बच्चों को डोनेट कर दिया। सुनील की मां का नाम तारा लहरी है। वहीं उनके दो भाई भी हैं, जिनमें से एक का नाम शैलेंद्र लहरी और दूसरे का शशेंद्र लहरी है। इसके अलावा उनकी एक बहन भी है जिसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। इसमें कोई शक नहीं कि Sunil Lahri एक शानदार अभिनेता रहे हैं और आज के समय में भी वह अभिनय की दुनिया में एक्टिव हैं, लेकिन अरुण गोविल की तरह ही उन्हें भी अधिक फिल्मों में कुछ खास रोल नहीं मिलते थे। जो रोल मिलते थे वे उनके मन लायक नहीं होते थे, क्योंकि वे ऐसा कोई भी रोल करना पसंद नहीं करते थे जो रामायण में उनके द्वारा निभाए गए किरदार को धूमिल करती हो। एक अभिनेता के रूप में उन्हें दर्शकों से काफी प्यार मिला और आज भी मिलता है। जहां कहीं भी वे जाते हैं उनके चाहने वाले उन्हें उसी रूप में देखते हैं जिस रूप में कई साल पहले टीवी सीरियल रामायण में देखा करते थे। आज वह तिरसठ वर्ष के हो चुके हैं और आज भी अभिनय की दुनिया में एक्टिव हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको उनकी ये जीवनी पसंद आई होगी। वैसे क्या आप भी उन्हें रामायण में निभाए गए laxman के किरदार की वजह से पसंद करते हैं? अगर हाँ तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। इसके साथ ही अगर आप उनकी अदाकारी और उन्हें पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही अनसुनी जीवनी के बारे में जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।